हेलो बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। बच्चे आ जाइए एक बार, सभी लोग, सभी लोग एक बार शेयर मार दीजिए, तब आगे बढ़ते हैं। कल की क्लास बहुत जानदार रही, आपके इंटरेस्ट से पता चलता है कि कल बहुत अच्छे से समझ आया सबको। बिल्कुल बच्चों, आ, बहुत उम्मीदें हैं मुझे इस फ्राइडे तक कि आ, आपका नोटिफिकेशन देखने को मिले, क्योंकि मैंने बोला था 20 से पहले शायद मिल जाना चाहिए, और वो 20 से पहले का मतलब है 20 का संडे है और 19 का सैटरडे, तो 18 तक मिल जाना चाहिए। 18 मीन्स फ्राइडे। ठीक है बच्चों, तो जीडी का नोटिफिकेशन की बात कर रहा हूँ मेरे बच्चे, तो वो उम्मीद है कि इस हफ्ते, इस हफ्ते में लास्ट डे है फ्राइडे, ठीक है, तो फ्राइडे तक आपको कुछ पॉजिटिव न्यूज़ मिलेगी, है ना। चलिए नोटिफिकेशन के बारे में, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों, तो आप अपना ध्यान लगाकर, पूरा ध्यान लगाकर बच्चे तैयारी करते रहें, पूरी तरह से फोकस करके तैयारी करते रहें, क्योंकि आपकी, आप देख रहे हैं कि हिंदी और रीजनिंग में बहुत ज़्यादा काम नहीं बचा है। मैथ्स अभी चल रहा है, मैथ्स में अभी काफ़ी काम बाकी है, तो इसे हम बहुत अच्छे से करते रहेंगे और उनकी प्रैक्टिस शुरू कर देंगे, है ना। उसकी प्रैक्टिस हम लोग शुरू कर देंगे। कोर्स हमारा एक बार ख़त्म हो जाए सूर्या बैच में रीजनिंग और हिंदी का, फिर मैं यूट्यूब पे उनकी प्रैक्टिस लेकर के आऊँगा, प्रैक्टिस सेशन वगैरह। चलिए बच्चे, मैथ्स का स्कोर सर बहुत कम आ रहा है। बेटा मैथ्स का स्कोर एकदम से नहीं बढ़ता। देखिए मैं आपको बोल रहा हूँ, जिन बच्चों का मैथ्स वीक है मैं उनके लिए कह रहा हूँ स्पेशली, और मेरी बात ध्यान से सुनना, जिनको लगता है कि मेरा मैथ्स वीक है, मैं उनसे एक ही बात कहूँगा कि वो उन क्वेश्चंस को बार-बार करें जो उनको समझ में आते हैं, जो उनको नहीं आते हैं वो उनको साइड कर दें, पर जो समझ में आते हैं उनको बार-बार करें। अगर आप समझ में आए हुए भूलते रहोगे और जो नहीं समझ में आ रहे उनसे परेशान होते रहोगे तो बेटा आप कभी मैथ सीख ही नहीं पाओगे। आपको मैथ से डर लगने लगेगा, आप हमेशा वैसा ही रहेंगे जैसा थे। ठीक है, कोई बच्चा कहता है सर आप क्लास में पढ़ाते हो तब बहुत अच्छा समझ में आता है, सब कुछ समझ में आता है, लेकिन हम बाद में भूल जाते हैं। इसका कारण यही है बच्चों, इसका कारण बिल्कुल यही है कि आप ना सिर्फ क्या नया नया सीखने पे जोर दे रहे हैं। बेटा मैथ्स के एक सवाल को कम से कम छह बार करना पड़ता है रिवाइज, और जब छह बार कर लेते हैं ना तो अब वो जाके हमारा परफेक्ट होता है। ठीक है, छह बार में सवाल ऐसा होता है कि एग्जाम में आ जाए कभी भी, अब मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। और छह बार ऐसा नहीं है अब कर लिया एक घंटे बाद फिर कर लिया एक घंटे बाद, छह बार ऐसा है कि आज कर लिया, फिर टेस्ट आ रहा है सैटरडे में, फिर एक बार रिवीजन तब कर लिया, फिर अगला टेस्ट आएगा एक बार रिवाइज तब भी कर लेंगे। ठीक है, तो ऐसे टेस्ट के माध्यम फिर आप देखोगे अब मुझे इनको रिवाइज करने की जरूरत ही नहीं है, ये सब तो मुझे आता है। ठीक है, आपको एक टाइम पे लगभग चौथे चौथे बार में ये लगने लगेगा मुझे जरूरत ही नहीं है इनको पढ़ने की, क्योंकि अब मुझे इनका पूरी तरह से मेथड आ गया, अब मैं अटकूंगा ही नहीं इन पे। तो बच्चे ये बेस्ट तरीका है मैथ सीखने का। ठीक है, अगर आप बहुत कमजोर हैं तो, वरना तो फिर आप ऐसे ही बने रहोगे जैसे हो। ठीक है, मैथ्स SSC GD में मैं आपसे 25 बटे 25 का वादा लेके आया था और मैं वो वादा पूरा करके रहूंगा अगर आप मेरे अकॉर्डिंग चलते हैं तो। चलिए बच्चे, अब देखिए मैं आपको कल के सवालों पे ले चलता हूं। एक क्लास हमारी हो चुकी है इस पे, और कल हमने करीब 10-11 सवाल किए थे बच्चों, और वो मैं देख लेता हूं। टाइप टू पर हम लोग आ गए थे, टाइप वन यानी ऑप्शन वाली टाइप हमने करीब करीब सारी खत्म कर दी थी। तो ये बारहवां सवाल था बच्चों, कौन सा? बारहवां, टाइप टू का, जिसमें हमें जिसमें हमें बेटा कोई ऑप्शन की जरूरत नहीं होती। मैं कह रहा हूं आज जो सवाल होंगे इनमें कोई हमें ऑप्शन की जरूरत नहीं होगी बच्चे, है ना। चलिए, तो अगर मैं ये क्वेश्चन देखूं बच्चों, ये क्वेश्चन देखूं कि राहुल, राहुत कर दीजिए, कोई बात नहीं। कल मैंने ये क्वेश्चन बताया था आपको बच्चों कि इसमें ना ऑप्शन की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पर ना एक की हमें age दे दी है, पहले ऑप्शन में देता था वो age, अब हमें दे ही दी तो हमें ऑप्शन की जरूरत क्या है। अब ये छह साल बाद छब्बीस साल का होगा, तो ये अगर छह साल बाद आप छब्बीस के होगे तो आज की डेट में कितने के हो न्यू बताओ। तो इससे यानी बच्चे बीस वर्ष। कई बच्चे ये रटते हैं कि बाद के लिए जोड़ दो और पहले के लिए घटा दो। बेटा वो रटना नहीं है, बस सोचना है कि कोई आदमी छह साल बाद छब्बीस का होगा तो आज की डेट में तो वो बीस का होगा। अब आज की डेट यानी वर्तमान में, अब बच्चों राहुल और दीपक की आयु का अनुपात ये है, है का मतलब होता है वर्तमान। तो बच्चा ये वर्तमान का रेशो है और ये वर्तमान ही इसकी उम्र है, किसकी? राहुत की। और राहुत का रेशो क्या है? चार। तो चार वाले का मान बीस है। अगर चार रेशो का मान बीस है तो इसका मतलब बच्चे पांच गुना है, तो तीन रेशो का मान कितना होगा? जितने गुना ये था उतने गुना ये हो जाएगा। तो मैंने कल ये सवाल ऐसे बताया था आपको, पंद्रह वर्ष। कितना आसान सा सवाल है बच्चों, ये आंखों ही आंखों में आपका हो गया होगा। ठीक है, पीडीएफ कहाँ मिलती है सर? बेटा जब आप ऐप में जाते हैं rojgar with ankit में, पेड कोर्स में सूर्या बैच में जाते हैं, तो सूर्या बैच में जाकर के वहीं पे जब आप देखोगे मैथ सब्जेक्ट में जाओगे ना, वहाँ लाइव चल रहा है एक तरफ जहाँ बच्चे देख रहे हैं, पेड वाले बच्चे, और एक तरफ सब्जेक्ट चल रहा है, सब्जेक्ट है ऐसे ही ऊपर, तो सब्जेक्ट में जाओ, वहाँ आप ये मैथ्स की वीडियो देखोगे, उसी के आगे व्यू पीडीएफ लिख रहा है। तो आज के जैसे 10 क्वेश्चन मिलेंगे आज की क्लास जैसे, और आज के पूरे नोट्स मिलेंगे वहां पर, जो भी मैं बोर्ड पे करवाता हूं। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ें। क्या जो भी मैं अपने मुंह से बातें बोलता हूं वो सब नोट्स में लिखी हुई आपको मिलती हैं। नेक्स्ट है बच्चे, वर्कशीट भी बेटा वहीं मिलेगी। जैसे आप ऐप में देख रहे हो अविनाश, तो यहीं एक सब्जेक्ट का ऑप्शन, अभी तो आप लाइव पे हो, जहां आपने लाइव दिखता है ना उसी के बराबर में सब्जेक्ट लिखा हुआ है, तो वहां मैथ्स वाले सब्जेक्ट में क्लिक करना, चैप्टर वाइज बने हुए हैं, number system, LCM, HCF, age वाले चैप्टर में जाना, वहीं पे आपको व्यू पीडीएफ मिल जाती है। ये 11-12 बजे तक आती है आज की पीडीएफ। ठीक है बच्चे, चलिए, विमल और अरुण की आयु का अनुपात, विमल की और वरुण की आयु का अनुपात तीन अनुपात पांच, उनकी आयु का योग 80 वर्ष है, 10 वर्ष पश्चात उनकी आयु का अनुपात। बेटा अनुपात पूछा है, वो भी 10 साल बाद। तो आप बताओ क्या किसी की age हमें पता है? तो हमें पता है जी, दोनों का योग पता है। बच्चों एक बात देखना प्लीज, एक बार देखना और सारी चीजें सीख जाओगे आप कि देखिए ये है, यानी उनकी आयु का योग है, इसका मतलब आज की डेट में उन दोनों की आयु का जोड़ इतना है, आयु का सम इतना है। अब बच्चों यहां पर ये भी क्या है, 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 ये भी वर्तमान आयु का रेशो है दोनों का, किसका, विमल अरुण का, और दोनों की आयु का सम दे रखा है 80 इयर्स। अब आप देखिए तो अगर इसका मतलब है कि इन दोनों का सम जो है वो 80 इयर्स के बराबर है। पिछले सवाल में क्या था कि इसी का मान दे रखा था, तो इसी की गुना देख ली थी, ये कितने गुना हुआ इसका, ठीक है। अब बच्चों इस बार क्या है कि ये दोनों का सम है, तो हमें रेशो का भी सम ही करना पड़ेगा, यानी विमल का रेशो 3 रेशो और अरुण का रेशो 5 रेशो, इन दोनों का सम, रेशो का सम और ईयर्स के सम के बराबर रख दिया बच्चे। अगर ये विमल की आयु होती तो मैं 3 ratio is equal to 80 या 3 के सामने 80 रखता और देखता कितने गुना है। ठीक है बच्चों, तो आज अब क्या है, ये सम है। अगर ये बच्चों इन दोनों का डिफरेंस होता, अंतर होता, तो मैं इन दोनों का अंतर करता, वो आता 2 रेशो। ठीक है, लेकिन अब ये कितना रेशो, 8 रेशो। देखो ये आ रहा 8 रेशो, 8 रेशो बराबर 80, तो एक रेशो हमें पता चल जाएगा कि 80 बटे 8 होगा, यानी बच्चे ये कितना हो गया 10 साल का, एक रेशो में 10 साल बन गए। क्या आपको ये बात समझ में आ गई? जैसे भाई 8 केले अगर 80 रुपए के हों तो एक केला कितने का है, 10 का है, वही तो किया है। तो बच्चे अगर ये देखो।
कि तीन रेशो है विमल का, तो तीन रेशो है तो विमल की age क्या हो जाएगी बच्चे? विमल की age हो जाएगी तीन गुणा दस, यानी तीस वर्ष। और मैं अरुण की age देखूं बच्चे तो अरुण की age हो जाएगी पांच गुणा दस, यानी पचास वर्ष। दोनों की age आ गई बच्चों तीस और पचास। और अगर हम बच्चों अब दस वर्ष पश्चात उनका हम रेशो देखें बच्चों, कितने वर्ष पश्चात? दस वर्ष पश्चात। तो विमल दस वर्ष पश्चात बता दो बच्चे, दस वर्ष पश्चात क्या होगा? विमल हो जाएगा चालीस का, विमल हो जाएगा चालीस का, और अरुण कितने का हो जाएगा बच्चे? अरुण हो जाएगा साठ का। तो चालीस रेशो साठ, और जीरो से जीरो, दो से दो बार, दो से तीन बार, दो रेशो तीन। कितना बढ़िया सवाल है और कितना आसान सा सवाल है। क्या आप सभी को समझ में आ गया बच्चों? जैसे जैसे बोल रहा है, देखो हमने पहले उम्र निकालनी है दोनों की अलग अलग, क्योंकि दोनों का 80 इयर्स है। तो आप देखो एक की तीस आई, एक की पचास, कैसे आई? ये बात सबको समझ में आ गई होगी कि विमल तीस का और अरुण पचास साल का। लेकिन दस साल बाद जब देखोगे तो दोनों में दस दस जोड़ दिया है बस मैंने, ठीक है बच्चे। तो चालीस और साठ आ गया, और चार छह, और चार छह को अगर मैं दो से काट दूं तो दो तीन उत्तर हो जाएगा बच्चे, है ना। चलिए अब अगले सवाल पे चलता हूं। अगले सवाल पे बेटा ये दुगने से दस वर्ष अधिक, एक बच्चा बहुत देर से कमेंट कर रहा है, मुझे जवाब देना चाहिए, उसके दस वर्ष अधिक है, उसकी बीस वर्ष अधिक। ऐसे सवाल ना ऑप्शंस के बजाय आप इनको एक्स से ही बेहतर कर पाते हो, और कोई इनका तरीका नहीं है। जहां दुगने से तीन अधिक, तीन अधिक, चार अधिक आ जाए तो उसमें एक्स का ऑप्शन ही सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। अगर आप एक्स में कंफर्टेबल है तभी इसको सवाल पे युद्ध करें, नहीं तो फिर आप खुद से ही लड़ाई कर बैठोगे। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है, यदि छह वर्ष बाद ए की आयु चौंतीस वर्ष है। <clears throat> छह वर्ष बाद अगर ए की आयु चौंतीस है, बच्चों देखो कितना आसान सा सवाल है, ये छह साल बाद चौंतीस का है, चौंतीस का छह साल बाद है, तो ए की वर्तमान आयु बताओ पहले, ए की वर्तमान कितनी होगी बच्चा? ए की वर्तमान होगी चौंतीस में से छह गए, क्योंकि छह साल बाद चौंतीस का होगा, तो ए तो आज की डेट में अट्ठाईस साल का है भाई, अट्ठाईस का, और ये ए और बी की वर्तमान का ही तो रेशियो दे रखा है, तो भैया चार वाला अगर अट्ठाईस का है तो ये कितने गुना है? सात गुना, तो तीन वाला कितने होगा? तीन सत्ते इक्कीस वर्ष का होगा, तीन वाला इक्कीस का होगा, जितने गुना ये उतने गुना ये, तो भैया ये भी सात गुना ही देखा हमने। तो बी की वर्तमान आयु बताओ, तो ये वर्तमान का ही तो रेशो है, वर्तमान ही आ रही है सीधी सीधी इक्कीस वर्ष बच्चे, ये रहा उत्तर।
भैया जो कहता है पांच साल बाद बी की बताओ तो इक्कीस में पांच जोड़ देता है छब्बीस साल। बच्चों ऐसे ऐसे सवाल हैं ये, कितने इजी इजी सवाल हैं, आ रहे हैं ना बच्चों सबको समझ में। देखो इससे हमें क्या मिलता है, इससे बेटा घटाने से हमें वर्तमान age आ गई, यानी प्रेजेंट age कितनी है, और ये प्रेजेंट का ही रेशो है। ध्यान रखना कि अगर रेशो प्रेजेंट का है तो आपको प्रेजेंट age ही निकालनी पड़ेगी। अगर रेशो फाइव इयर्स बिफोर का है, पांच साल पूर्व का है, तो इसकी उम्र भी हमें पांच साल पहले ही देखनी पड़ती। फिर वर्तमान से भी मैं पांच साल पहले जाता, तेईस साल, फिर मैं उस रेशो से कंपेयर करता। ठीक है, रेशो से कंपेयर तब होगी अगर वर्तमान का रेशो है तो वर्तमान की ही age चाहिए बच्चों। बात आ रही है समझ में? यही चीज है बस जानने की, और कुछ नहीं। आगे देखो बच्चों, आगे देखो अगले सवाल को। अच्छा, ऐसा कोई बच्चा ईमानदारी से बताना कि सर ऐसा कोई बच्चा है कि जिसने कल क्लास में पढ़ा कि सर ऑप्शन से कम समझ में आए बहुत, लेकिन मैं बहुत ट्राई करूंगा, एक बार और वीडियो देखूंगा, और वीडियो देखी उसने घर पे और उसको सब समझ में आने लगा और उसको सारे क्वेश्चन हो गए कल। तो बच्चों ऐसा कोई बच्चा है कि जिसको बाद में सारे समझ में आए हों, वीडियो के बाद में, यानी घर पे मेहनत करके आए हों, ठीक है, ऐसा ऐसा बच्चा बताओ, और फिर बहुत अच्छे से सारी चीजें होती चली गई हो। देखो कितने सारे बच्चे, ईमानदारी से बताना बेटा बच्चों, अगर मुझसे कभी झूठ बोला कभी सफल नहीं हो पाओगे, ठीक है। चलिए बहुत सही, देखो कितने सारे बच्चे हैं यार, कितने सारे बच्चे हैं, ठीक है। चलिए, तो ऐसा होता है बच्चों कई बार ना, मतलब हम लोगों को क्लास में कई बार कम समझ में आता है क्योंकि हम लोग पहली बार ऐसा पढ़ रहे होते हैं और हमारे दिमाग में कई सारी चीजें चल रही होती हैं। एक बार हमने शांत मन से एक बार और कोशिश की तो वो हमने एकदम क्लियर होता चला जाता है, है ना बच्चों। चलिए अब मैं अगले क्वेश्चन की बात कर रहा हूं बच्चों। 15 क्वेश्चन है हमारा कि दो विद्यार्थियों की आयु का रेशो ये दे रखा है, तो ये वर्तमान का रेशो है, उनमें से एक दूसरे से पांच वर्ष बड़ा है। बच्चों ये डिफरेंस नहीं हो गया दोनों का, एक दूसरे से पांच वर्ष बड़ा है, यानी इन दोनों का अंतर, और इन दोनों का अंतर तो एक रेशो का ही तो अंतर है बच्चों। अगर ये कहता है इन दोनों का योग है तो मैं कहता पांच रेशो। अब भैया एक रेशो और कितने का है, पांच वर्ष का, एक रेशो में पांच साल बनते हैं, ये मुझे पता चल गई कैसे ये रहा। तो भैया तीन रेशो में कितने साल बनेंगे, जब एक में पांच साल बन रहे हैं तो तीन में भैया पंद्रह वर्ष बनेंगे, और दो में कितने वर्ष बनेंगे, दस वर्ष बनेंगे। तो ये तो दोनों की उम्र आ गई बच्चों, ये तो दोनों की उम्र आ गई। तो बच्चे ऐसे लिखते हैं तीन रेशो वाला यानी पहला विद्यार्थी पंद्रह वर्ष और दूसरा विद्यार्थी कौन है, दो रेशो वाला, तो वो दस वर्ष।
तो पहले और दूसरे दोनों की एज हमें मिल गई। अब कह रहा है छोटे विद्यार्थी की उम्र बताओ। भैया कितना आसान है यार, इसमें तो बताओ शर्म आ रही है करते हुए भी, है ना, घने आसान सवाल है। आगे बढ़ो बच्चों, धीरे धीरे हम बढ़ते चलेंगे, ऐसे ऐसे सवालों को कर जाएंगे जो हमसे होते ही नहीं थे, है ना बच्चों। बाद वाले क्वेश्चन में घटता क्यों? अरे भाई रटो ही मत यार, क्यों यार, मैं ऐसे ही कह रहा हूं भाई, आपको कुछ याद नहीं रखना है कि बाद वाले में क्यों घटता है, पहले वाले में क्यों बढ़ता है। बेटा बिल्कुल याद मत रखो, बस सवाल पे जाओ कि कोई छह साल बाद की उम्र है तो आज की क्या होगी। ऐसे सोचा करो कि मेरी अगर छह साल बाद ये तो आज कैसे लाऊंगा मैं, प्लस करूंगा या माइनस करूंगा। ऐसे सोचोगे तो आप कभी इन सवालों में गलती नहीं कर सकते, लेकिन अगर रटोगे उसमें प्लस उसमें माइनस तो हमेशा गलती करोगे, ठीक है। और ये हमें रटवाया जाता है जैसे टीचर्स पढ़ाते हैं। चलो <clears throat> अब बच्चों अगले सवाल में आते हैं। जयप्रकाश और नितिन की आयु में पांच अनुपात सात का अनुपात है। यदि उनकी वर्तमान आयु का योग 48 वर्ष है तो उनकी आयु में कितना अंतर है। अब बच्चों इनकी आयु का योग 48 है तो पांच और सात, अब भाई ये योग है तो पांच रेशो और सात रेशो, लेकिन क्या ये वर्तमान का ये? जी हाँ, ये भी वर्तमान है आ रहा है, जी हाँ वर्तमान है। तो भैया पांच और सात बारह रेशो का मान है ये 48 वर्ष, 48। अगर ये कहता बेटा ये जयप्रकाश की है तो मैं कहता पांच रेशो का मान है 48, लेकिन यहां तो ये योग है तो एक रेशो बराबर 48 वर्ष, एक रेशो बराबर सॉरी एक रेशो बराबर अड़तालीस बटे बारह, अड़तालीस बटे बारह यानी चार साल का एक रेशो है बच्चे। एक रेशो में चार साल बन रहे हैं तो पांच रेशो में कितने बनेंगे भैया? जयप्रकाश, जयप्रकाश का, जयप्रकाश का क्या होगा? वो पांच रेशो है जी, पांच रेशो, तो एक रेशो में चार है तो पांच में बीस साल का तो जयप्रकाश है आज की डेट में, ठीक है बच्चों। और ये दूसरा कौन है? नितिन है। तो नितिन जो है आज की डेट में कितने रेशो है? सेवन रेशो। तो ये सात गुणा चार, क्योंकि एक रेशो में बच्चे चार वर्ष हैं, तो अट्ठाईस वर्ष का ये कौन है? नितिन है। अब कह रहा है उनकी आयु में कितना अंतर है बच्चे, डिफरेंस कितना होगा? आठ वर्ष का डिफरेंस होगा, आठ वर्ष का डिफरेंस होगा। ये रहा, कितना बढ़िया सवाल था, है ना, घना आसान है रे। चलो बच्चे अगले सवाल पे आ जाओ। अगले सवाल पे ये देखना बच्चों, जरा ये देखना कितने मजेदार क्वेश्चन है ना बच्चों। लग रहा है ना कि इनको तो हम यार सपने में भी कर लेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन है सर सारे। चलो एक और देखते हैं। निशा और शालिनी की वर्तमान आयु में चौदह साल का अंतर है वर्तमान में। बच्चों अब देखिए, अब यहां से एक गेम खेलना शुरू करेगा हमारे साथ। देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, ध्यान देना बच्चों, मेरी बात गौर से सुनना, वरना ये सवाल आप कभी नहीं कर पाओगे। ये एक बात बताओ कि आपका भाई और आप में आज चार साल का अंतर है, भाई बड़ा या छोटा है वो बात छोड़ो, आपके भाई में और आप में चार साल का डिफरेंस है। अब मैं कहूं अगर दस साल बाद देखूं दोनों को तो उनमें कितने साल का डिफरेंस आएगा, कितने साल का अंतर होगा। यानी आज आपका भाई, आप हो बीस साल के और आपका भाई अगर चौबीस का है, और दस साल बाद देखूंगा बच्चे तो दस साल बाद तो आप हो जाओगे तीस के और आपका भाई हो जाएगा चौंतीस का। यानी जो डिफरेंस होता है, चाहे वो कितने साल ही पहले देख लो, कितने साल ही बाद में देख लो, वो डिफरेंस कभी नहीं बदलता, वो चार साल का ही रहेगा, मतलब अंतर बराबर ही रहता है। बच्चों ऐसे समझ सकते हैं इस बात को कि आपका भाई जब आपका जन्म हुआ था ना, आपसे चार साल बड़ा था। अरे भाई वो जब मरते दम तक भी आपसे चार ही साल तो बड़ा रहेगा, या कभी छह साल बड़ा भी हो जाएगा बीच में, ना ना ना, तो वो अंतर तो हमेशा बराबर ही रहेगा। बच्चों बात आ रही है समझ में? हाँ जी बहुत अच्छे से आ रही होगी। अब बच्चों ये चौदह ईयर्स का जो डिफरेंस है ना, ये आज की एज का डिफरेंस है, और ये जो है सात साल पहले का रेशो है। बच्चों कायदा ये कहता है कि जिसमें रेशो, रेशो में कुछ नहीं कर सकते आप, कि सात साल पहले अगर ये अनुपात था तो हमें इनका डिफरेंस भी सात साल पहले ही देखना पड़ेगा, और अगर ये योग होता तो वो भी सात साल पहला ही देखना पड़ता। अब बच्चों मैंने क्या बताया कि डिफरेंस अगर किसी में देखना है तो सात साल पहले भी वही होगा, सात साल बाद भी वही होगा, आज भी वही होगा। तो सात साल पहले भी भैया सेम ही रहेगा, वर्तमान के हो या सात वर्ष पहले कहो, सात वर्ष पहले भी यही डिफरेंस रहा होगा। ये बात नोट कर लेना अपने नोट्सों में कि डिफरेंस हमेशा बराबर रहता है। लेकिन बच्चों याद रखना कि जिसमें रेशो है और वो डिफरेंस हो, योग हो या किसी एक की एज हो, वो भी उतने साल पहले ही देखनी पड़ती है जिसमें अनुपात हो, तभी हम अनुपात से कंपेयर करते हैं। तो चौदह साल का ये डिफरेंस है और यहां कितने का डिफरेंस है, दो रेशो का। तो दो रेशो में चौदह वर्ष, क्योंकि बच्चे क्यों कर दी हमने कंपेयर, क्योंकि डिफरेंस कभी बदलता नहीं है और एक रेशो बराबर सात वर्ष का होगा। एक रेशो अगर सात का है तो पांच वाले का मान क्या हो जाएगा, पैंतीस वर्ष, और सात वाले का मान क्या हो जाएगा, उनचास वर्ष। आ रहा है ना चौदह साल का अंतर दोनों में? जी हाँ।
क्योंकि एक रेशो सात का तो सात पन्ना पैंतीस, सात सत्ते उनचास। अब बच्चों शालिनी की वर्तमान आयु, बच्चे एक बार देखना, शालिनी कौन सी है इनमें, दूसरे वाली, तो उनचास वर्ष, उनचास वर्ष कब है शालिनी की? अरे सात वर्ष पहले, सात वर्ष पहले पे ही तो गए हो आप रेशो जो, तो सात वर्ष पहले शालिनी, शालिनी कितने की आ रही है हमारी? शालिनी आ रही है भैया उनचास वर्ष की। कब? सात साल पहले। बच्चे ध्यान देना, <clears throat> आपकी मतलब कोई आप हो या कोई भी है, कोई व्यक्ति अगर सात साल पहले उनचास का था तो आज की डेट में यार सात साल पहले तो वो छोटा रहा होगा, आज की डेट में तो वो बढ़ गया होगा। अब आप खुद बताओ तो वो वर्तमान में कितने की हो जाएगी? वर्तमान में शालिनी तो वर्तमान में हो जाएगी, ये सात साल पहले उनचास की थी, आज तो सात बढ़ जाएगी बच्चे। तो कई सारे बच्चों ने बयालीस कर दिया, बेटा घटा क्यों रहे हो? बेटा सात साल पहले वो उनचास की थी, आज क्या होगी ये सोचना है आपको। देखो विशाल पवार अब भी बयालीस ही दिए जा रहा है, बेटा सुनोगे नहीं ना, फिर क्या होगा एक बार और गुरुजी बेटा छप्पन ही आएगा इसका उत्तर, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए आपको। नहीं है तो आप एक बार सुन लेना मेरी सारी बातों को, सब कुछ ठीक हो जाएगा आपका। बयालीस बेटा बयालीस वाले ना फिर अपनी जिद पे अड़े रहोगे और फिर ना हमेशा सवालों को गलत ही करते रहोगे हमेशा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ये लीजिए। ए बी और सी की वर्तमान आयु का योग 90 इयर्स है वर्तमान का। छह वर्ष पहले उनकी आयु में एक दो तीन का अनुपात था, तो सी की वर्तमान आयु कितनी है? सी की वर्तमान आयु कितनी है ये आपको बताना है बेटा, ये आपको बताना है। चलिए अगर हम देखें ए बी सी की वर्तमान, बच्चों मैंने एक बात बताई थी, अगर आपने पिछला सवाल सारा सुना होगा, अगर आप उसमें जल्दी में आए गुरुजी हमने कर लिया, तो बच्चे इसमें ये अटक जाओगे आप और इन सवालों को हमेशा गलत करोगे अगर आपने पहले सवाल की सारी बातों को नहीं सुना होगा, क्योंकि मैं उसमें कोई रामायण थोड़ी पढ़ रहा था बच्चे, उसमें एक एक पॉइंट आपको क्लियर कर रहा था। अब देखिए यहां फिर वही बात आ जाती है कि ए बी सी की वर्तमान आयु का योग 90 इयर्स है, वर्तमान आयु का सम। अब ये क्या है बच्चे, छह वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात ये है। मैंने एक बात बोली थी कि जिसमें रेशो देगा ये छह साल पहला हो, छह साल बाद का हो, या वर्तमान का हो। ये वर्तमान age है, तो अगर ये भी वर्तमान का है तो मैं सीधा सीधा कंपेयर कर दूंगा कि भैया ये योग है तो जोड़ दो सबको, एक रेशो दो रेशो तीन रेशो, तीन दो पांच और एक छह रेशो बराबर नब्बे। क्या ये सारे बच्चे अब भी यही कर रहे होंगे कि six ratio is equal to नब्बे, एक रेशो पंद्रह साल का गुणा कर दो उत्तर आ जाएगा गुरुजी। बेटा ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? ध्यान दो, ये वर्तमान की है और ये छह साल पहला है। बेटा रेशो में हम कुछ नहीं कर सकते, जो करना है हमें इसको चेंज करना है। जिसमें रेशो दिया, छह साल पहले का रेशो दिया है, तो मैं इस वर्तमान को भी छह वर्ष पहले का लाऊंगा। छह वर्ष पहले का मेरे को बनाना पड़ेगा, यानी छह वर्ष पूर्व, छह वर्ष पूर्व A plus B plus C, यानी तीनों का योग क्या होगा छह साल पहले। बेटा खुद बताओ, हर आदमी छह साल पहले तो छह छह साल कम का था या नहीं था? इनमें से हर आदमी छह साल पहले छह छह साल कम का होगा, तो बट्टे तो बच्चे छह छह साल कम का होगा, तो ये नब्बे में ये भी छह कम, ये भी छह कम, ये भी छह कम, टोटल तीनों मिला के अट्ठारह कम के होंगे, क्योंकि तीनों के में से छह छह घटेंगे छह साल पहले। तो भैया ये तीनों जो है बहत्तर वर्ष योग आएगा। कब? तीनों का छह साल पहले बहत्तर वर्ष आएगा। ये बात समझ में आती है? ये ये सबसे बड़ी बात बेटा, सबसे बड़ी बात यही है कि देखो छह वर्ष पूर्व A plus B plus C ये आज की डेट में नब्बे के हैं, छह साल पहले ये अट्ठारह कम के होंगे। क्यों? अगर दो होते तो छह छह बारह घटता है ना बच्चों। अब मैं आगे क्या कहना चाह रहा हूं कि इनका रेशो बच्चों ये है तीनों का, ये रेशो ये है एक दो और तीन। अब देखना बच्चों, ये भी छह साल पहले का, ये भी छह साल पहले का। अब जो सी की उम्र निकालनी है वो भी अब छह साल पहले ही तो आएगी। सी की रेशो क्या है? तीन रेशो। भैया तीन का मान बाद में निकालूंगा, पहले देखूंगा ये किसका मान है, बहत्तर, तीनों का जोड़ है, तो एक रेशो प्लस दो रेशो प्लस तीन रेशो। सब काम अब मैं छह साल पूर्व कर रहा हूं, छह साल पूर्व बहत्तर। अब बेटा यहां देखा छह रेशो में बहत्तर वर्ष बन गए, तो एक रेशो कितने साल का है? बारह वर्ष का हो गया। तो भैया सी की उम्र देखनी है तो सी की भी जो आएगी ना अब, क्योंकि रेशो ही छह साल पहले के हैं, तो छह वर्ष पूर्व की आएगी। छह वर्ष पूर्व सी की आयु क्या होगी? छह वर्ष पूर्व सी की आयु क्या होगी बेटा? तो छह वर्ष पूर्व सी की आयु होगी तीन रेशो। तीन रेशो, एक रेशो बारह का है तो तीन गुणा बारह, यानी छत्तीस वर्ष। क्या छत्तीस उत्तर आ जाएगा? ना ना ना, ये छह साल पहले की एज है सी की। बहुत सारे बच्चे इसका छत्तीस भी लगा देंगे जल्दी में, है ना। छह साल पहले है और सी की पूछी क्या, ध्यान से पढ़ लो, वर्तमान। अब कोई आदमी छह साल पहले छत्तीस का था तो वर्तमान में कितना होगा सी? वर्तमान में कितना होगा बेटा? वर्तमान में होगा सी छत्तीस में छह जुड़ जाएंगे। क्यों जुड़ जाएंगे? अरे तुम छह साल पहले तो जवान थे, ये छह साल पहले तो छत्तीस का था, आज की डेट में थोड़ा सा तो बुढ़ा हो जाएगा कि नहीं, बयालीस वर्ष। तो ये लीजिए बयालीस वर्ष, ये लो, ये लो बच्चे, ऐसे आया है बयालीस वर्ष। और, और बच्चे इससे आसान सवाल, और मतलब इससे आसान वे सवाल आसान नहीं है, इस सवाल को बहुत सारे बच्चे पेपर में गलत करेंगे, बहुत सारे, ठीक है। तो बिल्कुल, और अगर कोई भी बात है, अगर बच्चों आपने नहीं सुनी है ना, तभी आपको ऐसा लगेगा कि ये कम समझ में आ रहा है, क्योंकि आपने सुनी नहीं होंगी कि मैंने ये क्यों किया है, क्योंकि आप उस टाइम पता नहीं क्या कर रहे होते हो। एक एक बात बहुत अच्छे से डिस्क्राइब की है। अभिषेक चपराना बहुत देर से ऐसा मैसेज कर रहे हो कि मुझे समझ नहीं आ रहा, जब तो मैंने सवाल भी शुरू नहीं किया था तब से कर रहे हो। बेटा ऐसा एटीट्यूड मत रखो, समझ में नहीं आ रहा, सवाल शुरू होने से पहले कह दोगे समझ में नहीं आ रहा तो वो आएगा कैसे? सवाल भी कह देगा भाग तू एक और को, तेरी बस की नहीं है, नहीं है बेटा, दिमाग बिठाओ, सब चीजें सीखो, ठीक है। कोई शॉर्ट ट्रिक बेटा, इसकी शॉर्ट ट्रिक यार ये बहुत आसान चीज है, आप इसमें क्यों शॉर्ट ट्रिक ढूंढ रहे हो? कायदे से चलो, कायदे से चलो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, तीन व्यक्तियों की, अब आप देखो बच्चों उसकी प्रैक्टिस मैं करा दूंगा, वो मेरी जिम्मेदारी है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन मैं यहां ले आया हूं। तीन वर्षों, तीन व्यक्तियों की आयु, वर्तमान आयु का अनुपात। अब ध्यान देना कि ये वर्तमान का है, अब इसके अकॉर्डिंग बनाना पड़ेगा जिसको भी बनाना है। पांच वर्ष बाद उनकी आयु का योग, बेटा ये पांच साल बाद तीनों की आयु का योग दे रखा है, लेकिन ये कब का है? पांच साल बाद का है, और रेशो क्या है? वर्तमान। तो हमें ये वर्तमान ही करना पड़ेगा क्योंकि हमें चीज चलनी है रेशो के हिसाब से। तो A plus B plus C ये पांच साल बाद है इक्यासी, तो आज की डेट में तो ये कम के होंगे, पांच साल बाद इक्यासी योग है, और योग का मतलब है पांच पांच तीनों बढ़ गए होंगे। तो भैया आज की डेट में तो ये पंद्रह कम के होंगे कि नहीं, पांच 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 तीनों कम के होंगे। It means ये हो जाएगा छियासठ वर्ष। अरे छियासठ वर्ष, तो तीनों का आज की डेट का योग छियासठ वर्ष है बच्चे। अब ये क्या है, ये वर्तमान रेशो है। अब बांट सकते हो बच्चों, तो बांटना कहो या कुछ भी कहो, तो बच्चों मैं एक रेशो का मान कैसे लाऊंगा कि ये मेरे को योग मिल गया और इन तीनों का योग है ये, तो छह सात तेरह सात नौ बाईस रेशो, बाईस रेशो बराबर छियासठ वर्ष। बच्चों रेशो की कंपेयर सिर्फ तभी करनी है जब आप सेम बना लो। योग आपको पांच साल बाद का दिया था, रेशो वर्तमान का, इसलिए दोनों को पहले वर्तमान बनाएंगे, है ना। ये तो वर्तमान है, इसमें तो छेड़ाखानी कर ही नहीं सकते रेशो में, तो हम जो करेंगे इसमें करेंगे, है ना बच्चे। तो बाईस रेशो बराबर छियासठ, एक रेशो बराबर छियासठ बटे बाईस, यानी तीन साल का एक रेशो। अब बच्चों किसकी उम्र चाहिए आपको? बी की। और बी कौन सा? बी का कितना रेशो है? सात रेशो। और ये भी कब का है? वर्तमान का है क्या? हाँ जी वर्तमान का ये सात रेशो, बहुत बढ़िया है फिर तो। तो सात में तीन की गुणा यानी इक्कीस वर्ष, उत्तर आ गया। अब बताओ इसमें क्या शॉर्ट ट्रिक चाहिए आपको? भाई इतने आसान सवाल है, आप कह रहे हो शॉर्ट ट्रिक चाहिए, शॉर्ट ट्रिक चाहिए इनको, बताओ हद हो रही है बिल्कुल। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन बीसवां, ये देखना बच्चों, मां तथा बेटी, ये तो घना आसान सा सवाल लग रहा है। मां तथा बेटी की वर्तमान आयु का योग चौवन वर्ष है तथा उनकी वर्तमान आयु का अंतर, यानी उनका योग चौवन है, उनकी आयु का अंतर तीस है। योग और अंतर कभी भी बच्चों दो चीजों का मिल जाए, ध्यान देना बच्चों, कभी भी योग और अंतर मिल जाए यानी सम मिल जाए और डिफरेंस, कभी भी दो संख्याओं का ध्यान देना बच्चे। तो हमें अगर बड़े वाले की उम्र चाहिए यानी बड़ी क्या होगी, कभी भी दो संख्याओं का एक बात नोट में लिख देना दीक्षा, वो सॉरी जया, नोट्सों में लिखना, नोट्सों में एक बात लिखना कि जब भी दो संख्याओं का योग और अंतर पता हो, जब भी दो संख्याओं का योग और उनका अंतर हमें पता हो और उनमें बड़ी संख्या निकालनी हो तो दोनों को जोड़ के आधा, योग प्लस अंतर बटे दो, और छोटी निकालनी हो तो योग माइनस अंतर बटे दो। ये ट्रिक कह लो या कुछ भी कह लो। तो इनमें बड़ी यानी माँ की कितनी आ जाएगी, माँ तो बड़ी होगी भाई, माँ बड़ी होगी तो योग प्लस अंतर, योग प्लस अंतर बटे दो, तो भाई ये हो जाएगा। और छोटी भाई बड़ी तो माँ है, माँ की एज आ रही है ये, और छोटी कौन होगी, पुत्री होगी, बेटी होगी। अब उसकी एज कैसे निकालते हैं, जब भी योग अंतर दिया हो तो योग माइनस अंतर बटे दो। तो बहुत बढ़िया भाई, घटाव के आधा छोटी आएगी, जोड़ के आधा बड़ी आएगी। अब देखो चौवन उनका योग है और अंतर कितना है, तीस है, तो भैया चौवन प्लस तीस बटे दो चौरासी, चौरासी बटे दो यानी बयालीस वर्ष आ जाएगी। बयालीस की तो माँ है, बयालीस की तो माँ होगी। और बच्चे बेटी कितने की है? चौवन माइनस तीस बटे दो, यानी चौबीस बटे दो, बारह साल की बेटी है। तो दोनों की एज मिल गई कि बेटी कितने की है और माँ कितने की है। तो माँ और बेटी की आयु का आठ वर्षों बाद अनुपात, तो आठ वर्ष बाद ये कितने की हो जाएंगी? आठ वर्ष बाद माँ कितने की हो जाएगी खुद बताओ बच्चों, और बेटी कितने की हो जाएगी? आठ वर्ष बाद माँ हो जाएगी बयालीस प्लस आठ की, और बेटी कितने की हो जाएगी? बारह प्लस आठ की। तो मैंने देखा पचास की माँ और बेटी बीस की, रेशो चाहिए, पांच दो का रेशो आ गया, ये रहा पांच दो का रेशो, ये उत्तर आपका हो जाएगा इस सवाल का। तो बेटा देखो मैंने आपको कितने आराम से ये सवाल करवा दिया और कितने आसानी से आपको समझ भी आ सकता है, है ना। तो कभी भी आपको योग और अंतर मिले तो जोड़ के आधा कर दो, उनमें बड़े वाले की उम्र आ जाएगी। और कभी भी आपको योग अंतर मिले, घटा के आधा कर दो योग और अंतर को, उनमें से छोटे वाले की उम्र आ जाती है, है ना बच्चों। कहीं भी, जी हाँ कहीं भी। तो बच्चों यही रूल है। तो चलिए कोई दिक्कत बच्चों? सर बिना ट्रिक के, बेटा ये ट्रिक नहीं है, आप अगर बिना ट्रिक के चाहते हो तो कोई बात नहीं, माँ की एक्स मान लो, बेटी की वाई मान लो, एक्स प्लस वाई बटे प्लस चौवन और एक्स माइनस वाई बराबर तीस, और यहां दोनों से काट दो, दो एक्स बराबर चौरासी, एक्स बराबर चौरासी बटे दो यानी बयालीस, ऐसे आएगी अगर आप चाहते ही हो तो। अरे वो भी तो वही कर रहे हो, चौवन और तीस जोड़ के और आधा ही यही तो कर रहे हो यहां भी, ये यहीं से तो आइए तरीके से निकल के, है ना। चलिए बहुत सही, आगे आते हैं बच्चों, अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल पे अब बच्चों टाइप थ्री, हमने टाइप टू को पढ़ लिया, आज हमारी टाइप थ्री चल रही है। टाइप थ्री मैं शुरू करने वाला हूं बच्चों। तो मेथड से बता दिया बेटा, मेथड से पढ़ाओ कंफ्यूज होता है बेटा। वो जो जहां जरूरत है, जहां जिस चीज की बेस्ट जरूरत है, जहां जिस चीज से बच्चा बेस्ट सीखता है, मैं वो बताता हूं और उसी चीज से किया करो आप, ठीक है। आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे। आपको नहीं इसमें वो घुसा देता हूं, उसमें वो घुसा दूंगा, तो ऐसे बच्चे आपको होगा नहीं फिर, ठीक है। चलिए अब देखिए, मैं अब आपके सामने टाइप थ्री रखने जा रहा हूं। टाइप थ्री को मैं फुल ऑन ट्रिक से करूंगा बच्चे, फुल ऑन ट्रिक लगाऊंगा और एक ही ट्रिक से सारे सवाल करूंगा, सेम ट्रिक से। तो आज पहली ट्रिक बताने जा रहा हूं इस चैप्टर में, एक ही ट्रिक बताऊंगा और इससे जितने भी रेशो वाले सवाल है ना आपके, जहां सिर्फ रेशो में बात होती हो कि 10 वर्ष पूर्व इनका रेशो ये, उनकी वर्तमान आयु में ये रेशो, उनकी आयु क्रम से क्या क्या होंगी। बच्चों चाहो तो इसको ऑप्शन से भी किया जा सकता है, कल वाले मेथड से। कैसे? दोनों में से दस दस घटाओ, ये रेशो कौन से ऑप्शन से आ रहा है, है ना, और उनकी वर्तमान आयु का रेशो दो तीन, तो वर्तमान तो ये ऑप्शन में ही है, वर्तमान तो दो तीन कौन सी का है, इसका है दो तीन, इसका भी दो तीन है, इसका भी दो तीन है, ये तो दो तीन है ही नहीं। अब दस साल पहले और चेक कर लो तीन पांच किसमें है, दस साल पहले इसमें जाओगे, ये तो दो तीन ही नहीं है, छोड़ो, दस साल पहले ये दस का, ये बीस का, तो ये एक दो का रेशो आएगा, हमें करना तीन पांच का। दस साल पहले ये तीस का, ये पचास का, ये हो गया सी ऑप्शन, तीन पांच इसी में आ सकता है, चालीस साठ में, चालीस साठ ही इसका उत्तर आना है। ये तो बच्चों मैंने ऑप्शन से तरीका बताया है, इसका उत्तर चालीस साठ आएगा बेटा। ये वर्तमान में दो तीन आ रहा है, लेकिन दस साल पहले तीन पांच नहीं आएगा, इससे दस बीस आएंगे दस साल पहले, और जब दस बीस आएंगे तो ये तो एक दो का रेशो हो गया, हमें तीन पांच का करना है दस साल पहले। इसलिए बेटा ये ऐसे करना है, अगर कोई दिक्कत है तो। ये तो मैंने आपको ऑप्शन से बताया, पर बेटा कभी कभी ना ये ऑप्शन से कब नहीं होगा, जब वो पूछेगा कि इनका, इनका पांच साल बाद अनुपात बताओ, और रेशो ऑप्शन में सारे रेशो ही होंगे, फिर आप कर ही नहीं सकते इसको, ठीक है। तो बच्चे फिर नहीं कर पाओगे इस सवाल को, अगर उसने ऑप्शन में भी रेशो ही दे दिए, उम्र दे रखी थी, आपने आसानी से लपेट लिया क्वेश्चन को, है ना। तो मैं आपको इसलिए मेथड बताता हूं, आपको मेथड सीखना इसलिए ही जरूरी है। तो मेथड कहो या ट्रिक कहो, मेथड भी है ट्रिक भी है। तो बच्चे अब मैं आपको एक बात कहने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। ए और बी, ए और बी, यहां दो रेशो दे रखे हैं, एक तीन पांच का और एक दे रखा है दो तीन का, दो तीन का। इन दोनों रेशो को ऐसे लिख दिया करो बच्चे। पहले तो हम इन दोनों की आपस में ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं, तिरछी मल्टीप्लाई, तीन तिया नौ, पांच दूनी दस, दस में से नौ घटा देंगे, यानी बड़े में से छोटा, तीन तिया नौ, दो पंजे दस। तो भाई देखिए नौ रेशो माइनस दस रेशो आ रहा है, आ रहा है या नहीं आ रहा? ये रेशो की गुणा हुई है बच्चों। दोनों रेशो को ऐसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। ये तो कर ही दोगे, इनका डिफरेंस निकाल लीजिए। ये डिफरेंस किसके बराबर होगा, ये बच्चे किसके बराबर होगा, ये कितने साल का अंतर है दोनों रेशो में, यूं बताओ कितने साल का बेटा। ये दस साल पहला और ये वर्तमान है, ये वर्तमान है। जितने साल का डिफरेंस है सिर्फ दस साल का ही तो डिफरेंस हुआ। ये वर्तमान है और ये दस साल पहला है, तो ये जो दस वर्ष है, अब इन वर्षों में भी तिरछी गुणा कर दो इनकी, जैसे पहले आपने रेशो में की थी, अब नीचे वाले की, ऊपर वाले से मतलब नहीं, इनकी अब रेशो में, इनमें भी गुणा कर दो वर्षों में। तो ये दस तिया तीस वर्ष, दस तिया तीस वर्ष माइनस दस दूनी बीस वर्ष, ठीक है बच्चे। तो ये बीस वर्ष, तो ये एक रेशो, बड़े में से छोटा घटाना है, ये मत सोचना कि माइनस वन रेशो, तो रेशो कभी माइनस में नहीं आता। एक रेशो बराबर दस वर्ष आपका उत्तर, एक रेशो बराबर दस वर्ष आ रहा है बच्चों। ये हमने एक तरीका निकाल लिया, एक रेशो बराबर दस वर्ष। क्या ये बात समझ में आई आपको या नहीं आई बेटा? पहले तो मैंने ये दस का अंतर देखा ही नहीं था, पहले मुझे इन दोनों की गुणा करनी है, इससे मैं रेशो निकाल लूंगा। तीन तिया नौ, पांच दूनी दस, दस रेशो नौ रेशो, इनका डिफरेंस एक रेशो। फिर मैंने ये अंतर देखा, ये कितने साल बाद इनका अनुपात है, ये अनुपातों में कितने साल बाद डिफरेंस आया, वो खुद कह रहा दस वर्ष पूर्व का और ये वर्तमान का है, तो सिर्फ दस साल का ही अंतर मिला मेरे को, ठीक है। तो मैंने वो दस दस बीच में रख दिया, तो दस तिया तीस, दस दूनी बीस, नीचे वाले की गुणा करते हैं दोनों में, तो मैंने देखा तीस माइनस बीस यानी दस वर्ष। एक रेशो में बेटा दस साल होते हैं, एक रेशो में दस साल होते हैं। अब मुझे उनकी आयु कितनी है यानी वर्तमान देखनी है। बेटा ये तो दस साल पहला रेशो है और ये क्या है, ये वर्तमान है। तो बेटा वर्तमान में ही आपको इसकी गुणा करनी होगी। तो वर्तमान में अगर मैं गुणा करूंगा, तो वर्तमान में अगर मैं इनकी गुणा करूंगा तो बेटा क्या आएगा, वर्तमान कौन सा है, नीचे वाला। तो बीस, वर्तमान में बीस वर्ष और तीस वर्ष, तीस वर्ष, तीस वर्ष, ये बीस और तीस ये क्यों आ रहा है, चालीस साठ नहीं आना चाहिए था, ये बीस साल का अंतर तो नहीं है। उनकी वर्तमान आयु तो बेटा इससे तो बीस तीस आ रहा है, दस दूनी बीस, दस तिया तीस, यानी एक रेशो में दस वर्ष तो बीस तीस। चलिए गलत तो नहीं होना चाहिए। एक रेशो हमारा दस साल का आएगा और दस साल में आ, चलिए बच्चे मैं बताता हूं अगर इसमें कुछ मिस्टेक है तो, अगर है तो बताता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अभी हमें अपनी गलती समझ में आ जाएगी अगर कुछ हुई है तो। ठीक है बच्चों, ये देखिए मैं उसको अभी बताता हूं, अगर उसमें कुछ भी मेथड में दिक्कत आएगी तो बताता हूं, अंतर होगा। अच्छा चलो मैं बताता हूं, देखता हूं कि क्या आ रहा है वो रेशो अंतर जो डिफरेंस आ रहा है शायद वो अंतर ही होगा बिल्कुल। चलिए।
देख के बताऊंगा बच्चों। हाँ, सात वर्ष पहले, पहले मैं इसमें देखता हूं बच्चे, सात वर्ष पहले ए और बी के बिल्कुल सेम क्वेश्चन करना बच्चे। सात वर्ष पहले तो A ratio B, A ratio B तीन रेशो चार, ये बच्चे सात वर्ष पहले है, ध्यान देना ये सात वर्ष पहले का है। और ये क्या नौ वर्ष बाद का, नौ वर्ष बाद का क्या होगा बच्चे, नौ वर्ष बाद का थोड़ा और नीचे लिख देता हूं, नौ वर्ष बाद का क्या रेशो दे रखा है, नौ वर्ष बाद का सात रेशो आठ दे रखा है। और इसमें क्या बोला है, ये सात साल पहले या नौ वर्ष बाद, कितने सालों का अंतर हो गया, आप कहोगे दोनों में सोलह साल का अंतर है। तो पहले हम गुणा करेंगे बच्चों, पहले हम गुणा करेंगे, आठ तिया चौबीस रेशो और माइनस अट्ठाईस रेशो बराबर क्या होगा बच्चे, यहां कितने साल का अंतर है, सोलह साल का, सोलह साल का, तो सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस और फिर ये गुणा होती है, आपको पता ही है, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह सत्ते एक सौ बारह, तो एक सौ अट्ठाईस और एक सौ बारह, ये देखिए बच्चे इतने वर्ष लिख देंगे हम, एक सौ अट्ठाईस और एक सौ बारह, पहले रेशो का अंतर और फिर इनका अंतर बच्चों। अब अगर हम देखें, अगर अब हम देखें तो यहां क्या आ रहा है बच्चे, चार रेशो इज इक्वल टू यहां आ रहा है सोलह वर्ष, चार रेशो इज इक्वल टू सोलह वर्ष। एक रेशो कितने का हो गया बेटा, चार वर्ष का हो गया, एक रेशो चार साल का हो गया। अब आपको ये या तो इससे देख लो या इससे देख लो, तो मैं इससे देख रहा हूं बच्चे, सात साल पहले, तो इस रेशो की कंपेयर करता हूं, तो सात वर्ष पहले ए कितने का हो जाएगा, तीन रेशो का था, तो तीन गुणा चार यानी बारह साल का। और बच्चा बी कितने का हो जाएगा सात साल पहले, तो सात साल पहले अगर मैं देखूं तो बी चार रेशो का था, तो चार गुणा चार यानी सोलह साल का बी हो जाएगा बच्चे। अब मुझे चाहिए किसकी, बी की वर्तमान आयु चाहिए, तो ये सात साल पहले सोलह का था, सात साल पहले, तो वर्तमान में बी कितने का हो जाएगा बच्चा, वर्तमान में बी हो जाएगा सोलह प्लस सात यानी तेईस साल का। भैया सात साल पहले था वो सोलह का, आज की डेट में तो वो तेईस साल का हो जाएगा। ये सवाल ऐसे करना है बच्चों। तो देखिए ये ट्रिक है, ये जो हमने तिरछी गुणा करते हैं बच्चों, बहुत ही आसानी से ये सवाल समझ में आएंगे अगर आपको ये बात, देखिए बस इतनी सी बात होती है जो आपने ये रखनी होती है, ये समझ में आ गई ना, फिर आप एक रेशो का बहुत आराम से मान ले आते हैं। जब आपका एक रेशो का मान आ जाता है तो बच्चे इनमें हमें गुणा करनी होती है, तीन रेशो या चार रेशो, लेकिन ध्यान रखना ये सात साल पहले हैं, तो आज की लाने के लिए इनमें सात सात और जोड़ना होगा। बस यही उत्तर है बच्चों। नहीं समझ में आया तो मैं अगला, तो।
तो बच्चों मैं अगला मेथड, अगला सवाल और करवाता हूं प्रैक्टिस के लिए, अभी आएगा समझ में। जिनको नहीं आया, कोई सा भी एक सवाल समझ में आ गया ना, वो सारे समझ में आ जाएंगे फिर इस मेथड के। ठीक है, सोलह कहां से आया बेटा, मैं फिर दिखा रहा हूं यहां पर सोलह कहां से आया, मैं फिर दिखा रहा हूं आपको। सोलह बेटा एक सात साल पहले था, एक नौ वर्ष बाद था। सात और नौ दोनों में कितने का डिफरेंस हो गया, सोलह का, क्योंकि सात साल पहले तुम्हारी उम्र और एक नौ साल बाद की उम्र, तो सोलह साल का अंतर है इन दोनों में। एक घटना सात साल पहले हुई है, एक नौ साल बाद होगी, दोनों घटनाओं में कितने का अंतर है, सोलह का। ये बताइए मैंने सोलह कहां से आया। ठीक है, आप कहते हो जब सुनते नहीं हो कि सोलह कहां से आया, तो फिर रिपीट कर रहा हूं, रिपीट इसमें बिल्कुल सेम चीज हो जाएगी बच्चों। देखना अब ये सवाल, गंगा सिंह और राजवती की वर्तमान, ये बहुत बढ़िया मेथड है बच्चों, ये गंगा और राजवती की वर्तमान आयु का अनुपात। तो भैया गंगा है एक और दूसरी कौन है, राजवती है। गंगा और राजवती, ध्यान देना, छह सात ये कब का है उनका, वर्तमान का। वर्तमान में वो छह रेशो सात का अनुपात है दोनों में। आठ वर्ष बाद बच्चे, आठ वर्ष बाद, आठ वर्ष बाद अगर मैं देखूं तो ये क्या है, आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात आठ अनुपात नौ होगा। आठ साल बाद, तो इन दोनों में कितने का डिफरेंस हुआ, ये वर्तमान था, ये आठ साल बाद था, तो आठ का ही डिफरेंस, तो अब बीच में आठ लिखूंगा, जैसे पहले सोलह लिखा था, वहां था सात साल पहले और नौ साल बाद, सात और नौ का अंतर सोलह इसलिए आया था, और यहां क्या है आठ साल बाद, तो इन दोनों में सिर्फ आठ का डिफरेंस है। अगर ये होता आठ साल पहले या आठ साल बाद, फिर सोलह का डिफरेंस हो जाता। बात आ रही है समझ में, ऐसे आता है ये सोलह। चलो फिर कहते हो कहां से आया, तो भाई पहले देख लिया करो, इन दोनों की गुणा करूंगा, नौ छिक्के चौवन, आठ सत्ते छप्पन, यानी चौवन रेशो माइनस छप्पन रेशो। अब बच्चों क्या करूंगा, यहां पे क्या लिखूंगा मैं कि ये कितने साल का अंतर है, आठ साल का, तो आठ आठ लिख दूंगा। अब इन आठ आठ में भी मल्टीप्लाई होती है, आपको भी मालूम है, तो भाई ये वर्ष आते हैं, क्योंकि ये आठ वर्ष ये आठ वर्ष, तो नौ अट्ठे बहत्तर, अट्ठे अट्ठे चौसठ, बहत्तर वर्ष माइनस चौसठ वर्ष। तो भाई एक रेशो में कितने आ गए, ये हो गए दो रेशो, दो रेशो बराबर कितने वर्ष हैं बच्चे, ये आठ वर्ष। दो रेशो में आठ वर्ष, तो एक रेशो कितने का हो जाएगा बच्चे, एक रेशो चार वर्ष का हो जाएगा। फिर से एक रेशो बच्चे चार वर्ष का हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा बच्चों।
एक रेशो अगर चार का है तो वर्तमान चाहिए क्या हमें? ना, बारह साल बाद की चाहिए। तो पहले वर्तमान तो लाओ। तो वर्तमान में गंगा, वर्तमान में वर्तमान में गंगा कितने की हो जाएगी? गंगा हो जाएगी छह रेशो तो छह गुना चार, चौबीस साल की, चौबीस साल की हो जाएगी जी वर्तमान में गंगा। और दूसरी कौन है? राजवती। तो राजवती वर्तमान में कितना रेशो? सात रेशो, और एक रेशो का मान है चार साल, तो अट्ठाईस वर्ष की राजवती है वर्तमान में। अब कह रहा बारह साल बाद उनकी आयु का अनुपात, तो गंगा और राजवती बारह साल बाद गंगा हो जाएगी चौबीस प्लस बारह और ये अट्ठाईस प्लस बारह यानी छत्तीस और ये चालीस, काटूं तो नौ अनुपात दस, नौ दस का रेशो ये रहा बच्चों, नौ दस का रेशो ये रहा। कितना बढ़िया सवाल था बच्चों। क्या रहा है कि ये ये जो रेशो देखना है ना बेटा, ये बारह वर्ष बाद देखना है, इसलिए बारह जोड़ा है दोनों में। बारह साल बाद दोनों का रेशो बताओ, तो मैंने बारह बारह दोनों में जोड़ दिया और नौ दस उत्तर आ गया बच्चों। तो कितना बढ़िया सवाल है, है ना। और ये आसानी से, कितने आसान वे में हमने किया है। और आगे भी करोगे ना इन सवालों को, ये यूं ही होते चले जाएंगे बच्चों। एक एक सेकंड के सवाल, दस दस सेकंड के सवाल हैं ये। कभी आपको लग रहे हो जी बड़े हैं, बेटा बड़े तो ये होते ही नहीं है। चलो ये हमेशा आपके सामने छोटे ही रहेंगे। दो वर्ष बाद, तो भाई ए और बी को फिर रख दीजिए, ये दो वर्ष बाद का है जो आ रहा है, दो वर्ष बाद का क्या रेशो है? छह पांच। फिर समझिए, बिल्कुल टू कॉपी सवाल है सारे एक दूसरे के। तेरह वर्ष पहले, तो अब देखना बीच में क्या रखूंगा, खुद बताना आप, जो पहले सोलह वाले हैं ना, ये सोलह कहां से आया, अब समझना अपने आप, बताओ मुझे कि बीच में क्या रखूंगा। तो तेरह वर्ष पहले ए की आयु इस समय की बी की आयु की आधी है, तो भाई ए की आयु बी की इस समय की आयु का आधा थी, तो भाई ए की आयु बी की आयु का आधा, तो दो एक, ए की आयु बी की आयु का आधा, सॉरी ए की आयु आधी है बी की, ए की आयु बी की समय की आयु की आधा, तो भाई ए की आधी और बी की दुगनी मानी जाएगी। भाई बी दुगना है इसका मतलब तेरह साल पहले, और आज की डेट में ये दो साल बाद ये अनुपात है, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हो गया? पंद्रह साल बाद के रेशो है एक दूसरे से। तो पहले रेशो की गुणा करो आपस में, दो छिक्के बारह, पांच एकम पांच, बारह रेशो माइनस पांच रेशो बराबर, अब ये कितने का अंतर है? पंद्रह रेशो, ओ सॉरी पंद्रह वर्ष, और ये भी पंद्रह वर्ष का डिफरेंस आया दोनों में। अब ये जो पंद्रह पंद्रह आए हैं, आपको पता है इनकी तिरछी गुणा होती है। तीस वर्ष माइनस पंद्रह वर्ष, तीस वर्ष माइनस पंद्रह वर्ष। ठीक है बच्चों, तो ये आपका पंद्रह वर्ष आ जाए, एक ही वर्तमान आयु। यार आज कुछ ये डिफरेंस, कुछ दिक्कत तो नहीं कर रहा सवालों में लिखने में, तो गड़बड़ नहीं कर रहा, कुछ टाइपिस्ट ने कहीं गड़बड़ तो नहीं कर दी। चलिए, या हम इसको गलत पढ़ रहे हैं, बी की इस समय की आयु की, बी की वर्तमान तो नहीं है ये, सवाल की लैंग्वेज कुछ क्लियर नहीं हो रही। ए की आयु बी की इस समय की आयु का आधा थी, तो ये वर्तमान से तो नहीं कहना चाह रहा बच्चों इसमें, क्योंकि यहां हम कर रहे हैं तो यहां पे मैं इसलिए कह रहा हूं कि सात रेशो बराबर पंद्रह वर्ष आ रहा है और ये कटने वाला आता है हमेशा, तो यहां या तो क्वेश्चन में प्रॉब्लम है या लैंग्वेज में प्रॉब्लम है, ठीक है, या फिर ये इस समय की यानी वर्तमान कह रहा है, अगर ये इस समय की दे देगा तो फिर ये चीज नहीं लगेगी, ठीक है। पंद्रह कहां से आया बेटा, पंद्रह यहां से आता है, ये इन दोनों का डिफरेंस पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह एकम पंद्रह, तीस माइनस पंद्रह यानी पंद्रह वर्ष, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस, इनकी गुणा है ये पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह एकम पंद्रह, और ये पंद्रह कहां से आया, तो इन दोनों का अंतर, देखिए ये दो वर्ष बाद है, ये तेरह साल पहले है, तो इन दोनों का डिफरेंस है पंद्रह वर्ष, तेरह ईयर्स पहले और दो ईयर्स बाद। अच्छा, तेरह ईयर्स पहले और दो, हाँ तभी तो पंद्रह आया, तो ऑप्शन गलत दे रखा। हाँ मतलब कुछ ना कुछ इस सवाल में बच्चों, अब बताओ हम इतने सारे लाइव बच्चे हैं और तब भी ऐसी गलती हो जाए तो गलत बात है, ठीक है। और हो सकता है इसकी लैंग्वेज में कुछ दिक्कत हुई तो मैं आपको इसको कल बता दूंगा, नया चैप्टर परसेंटेज शुरू करेंगे और फिर हम कल इस सवाल को आगे पढ़ लेंगे, ठीक है, अगर कुछ इस तरह की कोई दिक्कत हुई तो, ठीक है। मैं कल पहले इन दो सवालों को, एक वो पहले वाला था, एक ये वाला था, इन दोनों को मैं बताऊंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। विशाल तथा शेखर की वर्तमान आयु का अनुपात चौदह सत्रह और अब से छह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात सत्रह बीस होगा, तो शेखर की वर्तमान आयु बताओ। बच्चों देखो, विशाल है और शेखर है, अब आपको आ गया होगा, इतने सारे सवाल कर लिए बच्चों हमने इस मेथड से। विशाल कितना है, विशाल चौदह है और शेखर सत्रह है। अब से छह वर्ष पश्चात, तो छह वर्ष बाद, तो भाई छह वर्ष बाद ये क्या वर्तमान है, वर्तमान है, और ये छह वर्ष बाद है, छह वर्ष बाद है बच्चे, तो ये छह वर्ष बाद उनका रेशो सत्रह रेशो बीस है, और छह वर्ष बाद है तो छह छह रख देंगे बच्चे बीच में, क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस छह का ही आ रहा है। तो पहले इनकी गुणा, तो बीस की चौदह में चौदह दूनी अट्ठाईस, दो सौ अस्सी रेशो माइनस दो सौ नवासी, सत्रह सत्रह दो सौ नवासी रेशो बराबर, फिर इनकी गुणा करते हैं, आपको पता ही है बीस छिक्के एक सौ बीस वर्ष माइनस सत्रह छिक्के एक सौ दो वर्ष। अब आपने देखा बच्चे, ये नौ रेशो आया, नौ रेशो बराबर आगे आ रहा है अट्ठारह वर्ष, नौ रेशो बराबर अट्ठारह वर्ष। एक रेशो बच्चे दो वर्ष का है, एक रेशो कितने का है? दो वर्ष का है। अब हमें किसकी चाहिए? शेखर की वर्तमान आयु। बेटा शेखर की वर्तमान कौन सी है? ये है, तो सत्रह गुना दो कर देंगे, क्योंकि ये वर्तमान ही तो है, इसलिए कुछ जोड़ना घटाना कुछ है नहीं, सीधा चौंतीस वर्ष आपका उत्तर हो जाएगा, ये रहा। तो भाई इतना आसान सवाल होते हैं ये, सीधा चौंतीस वर्ष। अगर विशाल की चाहिए तो विशाल चौदह दूनी अट्ठाईस का, शेखर की चाहिए सत्रह दूनी चौंतीस, क्योंकि एक रेशो में दो वर्ष है। ठीक है बच्चों, तो इतना आसान सवाल है ये, इतने आसान है। चलो छब्बीसवें में देखना बच्चे, छब्बीसवां फटाक से देख लो, फटाक से। नेहा और ये है आगे रश्मि, कौन कौन है? नेहा है और आगे कौन है? रश्मि है बच्चे। तो नेहा कितने की है? नेहा सात और रश्मि आठ, नेहा सात रश्मि आठ, ये क्या है? वर्तमान है, वर्तमान है बच्चों। और छह वर्ष बाद क्या होगा? छह वर्ष बाद आपको भी पता है, छह वर्ष पश्चात क्या होगा? नौ दस का रेशो है। और भाई इन दोनों में छह छह का ही तो डिफरेंस रहा, क्योंकि ये भी वर्तमान है, ये छह साल बाद है, तो छह साल का ही डिफरेंस हुआ। पहले इनकी गुणा रेशो में रेशो की दस सत्ते सत्तर नौ अट्ठे बहत्तर, तो सत्तर माइनस बहत्तर, भाई सत्तर माइनस बहत्तर रेशो, ठीक है, ये दो, दो रेशो आ जाएगा, सत्तर माइनस बहत्तर। फिर वर्षों की दस छिंग साठ, नौ छिक्के चौवन, साठ माइनस चौवन बच्चे, ये वर्ष आ जाएंगे। तो यहां मैंने देखा दो रेशो बराबर दो रेशो बराबर छह वर्ष, एक रेशो कितने का बेटा? तीन साल का, एक रेशो तीन वर्ष का है। बहुत बढ़िया। अब मुझे चाहिए क्या? रश्मि की वर्तमान, रश्मि ये रही, तो आठ तिया चौबीस, बस, क्योंकि आठ रेशो है, एक रेशो तीन का है, तो चौबीस वर्ष उत्तर आ जाएगा। ये रही रश्मि, ये रही रश्मि चौबीस वर्ष की। कितने बढ़िया सवाल है। आप कहते हो कितने आराम से बच्चे सवाल सम, सब खत्म हो रहे हैं, सब आगे आगे भाग रहे हैं सारे सवाल। और ये देख लीजिए बच्चे, ये वाला सवाल भी अगर मैं देखूं तो फटाक से हो जाएगा। राम की आयु अपने पिता की आयु का छठा भाग है, यानी पिता छह और राम एक है, तभी छठा भाग हो सकता है। तो भैया यहां राम मान लो, यहां पिता मान लो। देखना बच्चे, राम एक है तो पिता छह है। कब है? है का मतलब वर्तमान है, वर्तमान। और दस साल बाद की बात करूं बच्चे, दस साल बाद क्या होगा? दस वर्ष बाद क्या होगा? दस वर्ष बाद राम की आयु पिता की आयु की दुगनी होगी, राम के पिता की आयु विमल की दुगनी होगी। तो राम के पिता की आयु राम, ओ सॉरी विमल आ गया ना एक नया, इसको इसको ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि तीन लोग हैं, हम सिर्फ इस ट्रिक को दो में लगाते हैं। मैं इसी तरीके से करने लग गया, टेंशन मत लो, अब भी ये सवाल बहुत आराम से हो जाएगा। देखो दस वर्ष बाद राम के पिता की आयु विमल की आयु से दुगनी होगी। यदि विमल का आठवां जन्मदिन दो वर्ष पूर्व था तो बच्चे देखना, विमल का आठवां जन्मदिन अगर दो वर्ष पूर्व था, आज का लास्ट क्वेश्चन है, आठवां जन्मदिन दो साल पहले था, तो विमल आज की डेट में, विमल आठवां जन्मदिन यानी आठ साल का दो साल पहले था, तो विमल आज की डेट में दस वर्ष का वर्तमान में होगा या नहीं होगा ये बताओ भाई। आठवां जन्मदिन उसने दो साल पहले मनाया। अब आप देखना राम की आयु अपने पिता की आयु का छठा भाग है, लेकिन हमें राम और विमल में पहले संबंध तो देखें। राम का पिता विमल की आयु से दुगनी होगी दस साल बाद। दस साल बाद राम का पिता, राम का पिता विमल से दुगना होगा, विमल से दुगना होगा। तो भाई दस साल बाद विमल कितने का होगा? बीस का। तो इसका पिता, राम का पिता दस साल बाद चालीस का होगा या नहीं होगा, खुद बताओ। अरे कह रहा है दस साल बाद, विमल की वर्तमान दस है, दस साल बाद यानी विमल जब बीस का हो जाएगा तो राम का पिता विमल से दुगना होगा, तो विमल का पिता चालीस साल का होगा। बहुत बढ़िया। तो भाई ये खुद कह रहा है राम का पिता दस साल बाद चालीस का है, तो राम का पिता, राम का पिता वर्तमान में, वर्तमान में भैया कितने का हुआ? वर्तमान में हुआ तीस साल का। राम का पिता वर्तमान में तीस का कैसे आया? अरे दस साल बाद राम का पिता चालीस का होगा तो वर्तमान में वो तीस का होगा। अब राम तो अपने पिता से छठा भाग है, तो राम तो यहां से आगे, राम तो अपने पिता का छठा भाग है वर्तमान में, तो इसका मतलब राम तो आज की डेट में पांच साल का है। राम की आयु आज की डेट में बेटा, राम तो राम की आयु आज की डेट में पांच साल है, इनमें से कोई नहीं। पांच साल राम की आयु, छठा भाग का मतलब ये है। तो अब बच्चों ये आपको समझाने की बातें थी, उम्मीद है आप सबको समझ में आ गई होंगी। और अब हम रीजनिंग की तरफ चलते हैं। ये हमारे आयु संबंधी सवाल थे बच्चों। आज के दो सवालों में दिक्कत आई है, या तो वो टाइपिंग एरर थी दूसरे सवाल में या कुछ था, तो वो मैं आपको कल इन बातों को बता रहा हूं। ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास यहीं दी एंड करते हैं। चलिए चलिए बच्चे, कल परसेंटेज शुरू करेंगे बच्चों, हमारा नया चैप्टर है क्या? परसेंटेज। और अभी रीजनिंग में चलते हैं क्लॉक वाले चैप्टर पर। चलो।